Hello student, next example वो है two point ten. Look at the value, पहले वैल्यूज के साथ चलते हैं। Two resistors of a resistance R one, मैं वैल्यू लिखता जाऊंगा आपके साथ, where the R one is equal to क्या दिया हुआ है, हंड्रेड प्लस और माइनस थ्री ओम, ठीक है। उसी तरह and R two is equal to R two is equal to two hundred plus और माइनस फोर ओम दिया हुआ है। Are the connected in a series A, पहला ऑप्शन है A series, B is parallel. Find the equivalent resistance of series combination. पहले सीरीज का डिफाइन करना है हमें, ठीक है। उसके बाद we have to define for the parallel combination used for the relation. पहले सीरीज का फॉर्मूला हमें दिया हुआ है which is R is equal to R one plus R two series के लिए। ये हमारा पहला है A, R is equal to R one plus R two, okay. उसके बाद फॉर this parallel उसका भी इक्वेशन दिया है one upon R dash is equal one upon R one plus one upon R two, और डेल्टा आर डैश के लिए भी फॉर्मूला दिया हुआ है delta R dash upon R dash square is equal to delta R one by R one square plus delta R two by R two square, ठीक है। चलो हम ऑलरेडी पहले ऐसे एग्जाम्पल कर चुके हैं। यहाँ पे हम सपोज समझ लीजिए कि ये हो गया हमारा आर वन का वैल्यू और ये हो जाएगा डेल्टा आर वन का थ्री, ठीक है। उसी तरह ये are to का वैल्यू और ये हो जाएगा हमारे लिए डेल्टा are to का वैल्यू, ठीक है। ये पहले हम लोग ऐसा कर चुके हैं। सिंपल मेथड में करना है तो इस सीरीज का फॉर्मूला दिया हुआ है, आर वन की वैल्यू क्या दिए हुए हंड्रेड प्लस और माइनस थ्री लिख लो, plus R two is equal to two hundred plus और माइनस फोर, ठीक है। सिंपल हमें क्या करना है, ये बिना एरर वाला जो इक्वेशन है आर वन are one जो वैल्यू दिया हुआ उन दोनों का एडिशन करो तो हंड्रेड प्लस हंड्रेड क्या हो जाएगा, hundred plus two hundred we get the three hundred plus और माइनस ये R delta R one and delta R two की वैल्यू थ्री एंड फोर, उन्हों उन्हों का उन लोगों का एडिशन ही होगा, that value get added only, okay. तो three plus four which is seven ohm.
Clear, simple. ये हमारा आर का वैल्यू आ गया। अब हमें देखना है पैरेलल का, सीरीज का आ गया, गो फॉर the parallel. चलो पैरेलल के लिए ये पहले थोड़ा यहाँ मैं लाइन बना देता हूँ। बी पैरेलल का फॉर्मूला दिया हुआ है which is one upon R dash is equal to one upon R one plus one upon R two. पहले इस फॉर्मूला को सॉल्व करने की ट्राई करते हैं। पहले यहाँ देखिए, यहाँ L C M R two यहाँ मल्टीप्लाई होगा और आर वन यहाँ पे, R two by R one and upon R one into R two. ये हमें वन अपॉन are dash का वैल्यू है, तो are dash क्या हो जाएगा, R dash is equal to R one into R two upon R one plus R two. चलो are dash के लिए आर वन का वैल्यू देखो, यहाँ पे मैंने पहले लिख लिया है R one hundred R two two hundred, ठीक है, कंपैरिजन पहले ही हम लोग कर चुके हैं। तो देखते हैं आर वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, R one is a hundred multiply by two hundred then hundred plus two hundred, ठीक है, hundred plus two hundred and hundred plus two hundred. Okay, यहाँ पे हंड्रेड इंटू टू हंड्रेड करोगे तो that we get, यहाँ पे हम सिंपली कर सकते हैं one two three four, four zero are there, तो two into ten to plus four लिख सकते हैं, otherwise two one two three four zero आ गया, डिवाइड बाय थ्री हंड्रेड, ठीक है, zero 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 cancel out, then we get two hundred divide by three. Okay, two hundred divide by three करोगे तो that we get sixty, कैल्सी में आप कर लेना sixty six point seven ohm. ये हमें are dash का वैल्यू मिल गया। अब हमें डेल्टा are dash का वैल्यू डिफाइन करना है, किसका, डेल्टा are dash का। हमें जो फॉर्मूला दिया हुआ वही फॉलो करना है। ओके, उसका प्रूफ चाहिए तो मुझे बाद में बोल देना, I will give you कि कैसे आता है ये फॉर्मूला। ओके, लेकिन इससे हम एरर की टर्म में लिखने जाओगे तो ये इस तरह से आप नहीं फाइंड आउट कर सकते, उसका दूसरा मेथड है, लेकिन यहाँ पे होपफुली हमें दे दिया है तो बहुत इजी हो जाएगा। तो फॉर्मूला क्या है, the formula is delta R dash by R dash square that's equal to delta R one by R one square plus delta R two by R two square. Okay, R dash का वैल्यू देखो यहाँ पे मिल चुका है हमें। डेल्टा आर वन वापस कंपैरिजन मैंने किया हुआ है, डेल्टा आर वन माने three and the delta R two here which is four. ठीक है, सभी वैल्यू सिर्फ यहाँ पे लगाना है क्योंकि डेल्टा आर डैश हमें चाहिए। तो देखिए delta R dash is equal to ये आर डैश इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं R dash by R one whole square, क्योंकि यहाँ पे भी स्क्वायर है यहाँ पे भी स्क्वायर है, और डेल्टा आर वन, ये डेल्टा आर वन ये आर डैश यहाँ पे भी मल्टीप्लाई होगा, that we get what R dash by R two whole square into delta R two. ठीक है, सिर्फ मैंने इस आर डैश को, ये आर डैश को यहाँ मल्टीप्लाई किया और यहाँ मल्टीप्लाई किया, ठीक है, क्योंकि इक्वल की इस तरफ आएगा तो दोनों तरफ हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ओके, सिंपल। अब सिर्फ हमें वैल्यू लगानी है, डेल्टा आर डैश में लिख लेता हूँ पहले। आर डैश क्या है sixty six point seven, okay, R one, okay, R one की वैल्यू क्या है, यहाँ पे वापस आ जाए, आर वन हंड्रेड है, इन दोनों का square, where the delta R one यहाँ पे वापस देख लीजिए which is three, तो मल्टीप्लाई थ्री प्लस यहाँ पे भी आर डैश तो हमारा सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन रहेगा, are to देख लीजिए, R two which is two hundred, हम टू हंड्रेड से डिवाइड कर लेंगे और मल्टीप्लाई ये डेल्टा, ठीक से डेल्टा are to लिख लेते हैं वापस यहाँ, तो ये हो जाएगा उसका वैल्यू फॉर कंपैरिजन करके लिखना है। ठीक है, अब sixty six point seven divide by hundred क्या हो जाएगा, उसका वैल्यू आ जाएगा zero point six six seven, ठीक है, उसका स्क्वायर इंटू थ्री प्लस यहाँ पे सिक्सटी सिक्स पॉइंट थ्री का स्क्वायर करोगे, that sorry divide by two hundred करोगे, use the calci, okay, three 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 five square, point है यहाँ डेसिमल, मल्टीप्लाई फोर। ये पूरा जब ये पूरा मल्टीप्लाई करो, कौन सा, ये वाला, अब अपने कैल्सी में कीजिए point six six seven square multiply with the three, then you get, देखो उसका आंसर क्या आ जाएगा। यहाँ पे मैंने किया हुआ, मैं डायरेक्टली लिखूँ one point three three four six six seven, ये पूरा इतना लंबा आएगा। और यहाँ इसका करो, that you get what zero point four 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 eight eight nine, ऐसा कुछ आएगा। मैंने पूरा लिखा हुआ है। यहाँ अप्रोक्सीमेट आंसर आपका आ जाएगा वन, अप्रोक्सीमेट लिखूंगा one point seven seven, it means approximate यहाँ पे लिख लूँगा वन पॉइंट एट ओम। ये डेल्टा आर डैश का आंसर आया। ओके, इससे एरर के फॉर्म में कैसे लिखते हैं हमें पता है, आर डैश प्लस और माइनस डेल्टा आर डैश, ठीक है, आर डैश प्लस और minus delta R dash, that you can write R dash का वैल्यू क्या है sixty six point seven, sixty six point seven plus और माइनस ये क्या आ गया one point eight, one point eight ohm.
ठीक है, ये दोनों का यहाँ आ गया है आंसर। ये पहले हमने सीरीज के फॉर्म में किया, उसके बाद ये पैरेलल वाला। ये इक्वेशन कैसे आया वो डायरेक्टली हमें दिया हुआ है, otherwise we have to prove it. Okay, thank you.